हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका अपने sp education point channel में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे आज की महत्वपूर्ण current affairs पर, जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आज हम बात करेंगे महत्वपूर्ण घटनाक्रम पर। इससे पहले मोटिवेशनल कोट जो आपको ऊर्जावान बनाएगा और आपको अपनी तैयारी करने में काफ़ी हेल्प करेगा। मोटिवेशनल कोट्स है, लक्ष्य को पाने की चिंगारी रखो सीने में। क्या लक्ष्य को पाने की चिंगारी रखो सीने में, संघर्ष से मत डरो, संघर्ष से मत डरो, तभी मज़ा है जीने में। इतनी शिद्दत से मशगूल हो जाओ कि लक्ष्य भी बेताब हो उठे तुम्हें चूमने के लिए। क्या बात है फ्रेंड्स, ये जो कोटेशन है काफ़ी अच्छा है, जो आपको काफ़ी ऊर्जावान बनाएगा। ठीक है, चलिए आप अपने आपन अपने सेशन पर चलते हैं और स्टार्ट करते हैं आज की महत्वपूर्ण current affairs पर। ठीक है फ्रेंड्स, इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आज के और आप हमसे जुड़ने के लिए हमारे telegram चैनल से अवश्य जुड़े, जिसमें आपको इसकी पीडीएफ हर daily current affairs की रोज़ की रोज़ आपको दी जाती है। आप उनका कलेक्शन करें और बाद में एग्ज़ाम के समय वो आपको रिवीजन में काफ़ी हेल्प करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। पहला ही क्वेश्चन आईएमपी है फ्रेंड्स। ठीक है, पहला है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में यानी तिरपन किलो भार वर्ग में किस स्टार पहलवान ने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप है यह कजाकिस्तान में चलाई जा रही है, कजाकिस्तान में। ठीक है, कजाकिस्तान में ये जो प्रतियोगिता है चल रही है, इसमें तिरपन किलो वर्ग में विनेश फोगाट ने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, किसने? विनेश फोगाट ने गोल्ड मेडल जीता है। अभी जो पिछले यानी कल कल ही उनसठ किलो भार वर्ग में सरिता सरिता ने यह मेडल गोल्ड मेडल इसी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में जीता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, कौन सा खिलाड़ी कौन सा खिलाड़ी विराट कोहली के बाद एक टीम में के लिए 200 मैच खेलने वाला दूसरा खिलाड़ी बन गया है? वह कौन सा वह कौन सा खिलाड़ी है? तो वह है एम एस धोनी। धोनी जो ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं विराट कोहली के बाद जिन्होंने एक ही टीम के लिए 200 मैच खेले हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, तमिल तमिल फिल्मों के किस मशहूर एक्टर का हार्ट अटैक से हार्ट अटैक से के चलते उनसठ वर्ष में निधन हो गया है? वह कौन है? वह विवेक है, रजनीकांत है, लक्ष्मण है या भुवन है? वह विवेक है। विवेक जो हैं तमिल फिल्मों के स्टार एक्टर हैं, जिनका उनसठ वर्ष में उनसठ वर्ष में हार्ट अटैक की वजह से अचानक मृत्यु हो गई है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? यानी कि इंटरनेट की जो सेवाएँ हैं उन्हीं के आधार, उनको आधार बनाते हुए यह इंडेक्स जारी किया गया है, इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021। इसमें प्रथम स्थान पर स्वीडन, प्रथम स्थान पर स्वीडन। फ्रेंड्स, आप जो ये हैं इंडेक्स ज़रूर याद रखें, ये क्या है, हर एग्ज़ाम्स के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। ऐसे एग्ज़ाम्स ऐसे में ये पूछे ही जाते हैं। इसमें जो है इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 में स्वीडन, स्वीडन प्रथम स्थान पर रहा है। ठीक है, और भारत की बात कर लेते हैं तो इसी इंडेक्स में भारत को उनचास रैंक मिली है। टोटल 120 देश, टोटल 120 देश जो हैं इसमें सम्मिलित थे, भारत को उसमें उनचास रैंक मिली है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है कि विश्व हीमोफीलिया दिवस किस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? विश्व हीमोफीलिया दिवस, ठीक है, विश्व हीमोफीलिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? ठीक है, किस दिन मनाया जाता है? आंसर है, इसका आंसर जो है वह ए, सत्रह अप्रैल, सत्रह अप्रैल को विश्व हीमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है कि जो व्यक्ति है यदि उसके कहीं पर कट लग जाता है तो क्या ब्लड, जो रक्त का थक्का है, ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है, रक्त का थक्का नहीं बन पाता है। ठीक है, और इससे क्या है, कटने के बाद व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाती है। इस बार की जो दो वर्ष 2021 की जो थीम है वह है adopting the change, adopting the change, adopting the change इस बार की थीम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वह है भक्ति गीतों के किस मशहूर गीतकार का सड़सठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? वह कौन है? वह हैं पंडित किरण मिश्र। पंडित किरण मिश्र का जो एक प्रसिद्ध भक्ति गीतकार थे, सड़सठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है आज का काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, आप इसको मान कर चलें। ठीक है, यह क्वेश्चन है पीएम ग्राम सड़क योजना के सफल क्रियान्वयन में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? क्या एमपी है, यूपी है, छत्तीसगढ़ है या पंजाब है? फ्रेंड्स, इसका जो सही आंसर है इसके क्रियान्वयन में छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ जो है प्रथम स्थान पर रहा पीएम ग्राम सड़क योजना के क्रियान्वयन पर। ठीक है, और इसकी शुरुआत कब हुई थी फ्रेंड्स? यह 25 दिसंबर सन 2000 को, सन 2000 को इसका प्रारंभ हुआ था। ठीक है, और जिला जिले के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन की बात करें तो उधमपुर, उधमपुर जो है यह J and K Jammu and Kashmir में स्थित है, जिसने इस पर पीएम ग्राम सड़क योजना पर बेहतर प्रदर्शन किया है। उधमपुर, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला vertical forest apartment, vertical forest apartment कहाँ बनाया जा रहा है? फ्रेंड्स, ये वर्टिकल फॉरेस्ट अपार्टमेंट मतलब है कि घरों में जो है ये एक तरह से खेती टाइप से की जाती है, जिसमें सब्जियां वगैरह उगाई जाती हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं वर्टिकल फॉरेस्ट अपार्टमेंट। यह जो है इटली, इटली, इटली से लिया गया है। ऐसी जो तकनीकी है वह इटली से ली गई है। तो यह भारत के बेंगलुरु शहर में सबसे पहले वर्टिकल फॉरेस्ट अपार्टमेंट स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है कि किसे सर रिचर्ड हैंडली पदक से सम्मानित किया गया? ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। रिचर्ड हैंडली पदक किसको दिया जा रहा है? यह केन विलियमसन को दिया जा रहा है। केन विलियमसन कहाँ के हैं? यह न्यूजीलैंड के हैं, ठीक है, न्यूजीलैंड के हैं। केन विलियमसन न्यूजीलैंड के हैं। और वर्ष 2000 जो पिछला विश्व कप हुआ था इंग्लैंड में, उसमें इंग्लैंड, ये इंग्लैंड जो विजेता हुआ था उस टाइम केन विलियमसन ही न्यूजीलैंड के कप्तान थे और न्यूजीलैंड उस समय उप विजेता टीम रही थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और अगला क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन काफ़ी आईएमपी पर्यावरण की दृष्टि से यह काफ़ी आईएमपी या इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स, इसको आप ज़रूर नोट करें। भारत का पहला ग्रीन म्यूनिसिपल बॉन्ड जारी करने वाला नगर निगम कौन सा बन गया है? यानी कि जो भी पैसा या इससे एकत्र होगा वह ग्रीन, ग्रीन के लिए यानी कि पेड़ पौधे और वायु प्रदूषण को कम करने के लिए इस पर खर्च किया जाएगा। ऐसा करने वाला पहला शहर कौन सा बना है? वो है गाज़ियाबाद। ऐसा पहला शहर गाज़ियाबाद बन गया है जिसने ग्रीन म्यूनिसिपल बॉन्ड जारी किया है, ठीक है। अभी जो प्रदूषण की रिपोर्ट आई थी फ्रेंड्स, इसमें गाज़ियाबाद सबसे अधिक प्रदूषित, मतलब दुनिया में सबसे प्रदूषित शहरों में टॉप पर था, जबकि राजधानी की बात करें तो दिल्ली सबसे प्रदूषित राजधानियों में पहले स्थान पर थी, ठीक है फ्रेंड्स। आज का जो सेशन है यहीं समाप्त करते हैं और जो भी आईएमपी क्वेश्चन है आप इनको डाउन नोट डाउन करें और यदि आप नहीं करना चाहते तो आप हमारे telegram से पीडीएफ जो है डाउनलोड करके उनको रखें फ्रेंड्स, और telegram का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए आज का सेशन यहीं समाप्त करते हैं। Thank you, all the best.